नहरू योवा केंद्र चमबा और जिला एथलेटिक्स सांग के संयोक तत्वाधान में पुलिस मैदान बारगाह में दो दिवसिय जिला स्तरियक हिलकू प्रतियोगिता का आयोजन किया गया प्रतियोगिता की दोरान एथलेटिक्स के अलावा वाली बॉल वर कबड़ी के मुकाबले करवाए गये प्रतियोगिता की समापन मौकी पर विजेता वो उप विजेता प्रतिभागियों को पुरसकार देकर सम्मानत भी किया गया नहरू योवा केंद्र के जला योवा अधिकारी विवेक कुमार ने बताया की इस दो दिवसी खील कूद प्रतियोगिता में जला की विभिन विकास खंडों से खिलारियों ने हिस्सा लिया प्रतियोगिता में लड़कों का लड़कियों के अलग-अलग वर्ग में मुकाबले करवाए गए मैं विवेक उमार जिला युवा धिकारी औहर युवा कि अंदर चम्बा आज औहरीओ युवा कि अंदर चम्बा के सोजन्ने से पुलीस ग्राउंड बारगा में दो दिवशिय備 खेल कूथ परिविटा का योजन किया गया इस खेलकूत परिवितिया में बिना विविन तरह की एक्टिविटीज थी जिसमें अथलैटिक्स इवेंट्स थे ग्रूप इवेंट्स में बोली बोल, कवड़ी और जिसमें कवड़ी में 16 से ज़्यादा टीमों ने भाग लिया और बोली बोल में 10 टीमों ने भाग लिया और इस खेल की प्रेज़ का उधेश यह है कि हमारे जो यूबा हैं वो ज्यादा मुबाइल में ना रहकर ग्राउंड में आए और फिजिकल अक्टिबिटीज में अपना योगदान दे और यूबाओं को नशे से दूर रखने का भी एक अच्छा साधन है इस तरह की यूबाओं को देश के विकास में भागिदार बनाना और इस तरह से यूबा अगर स्वस्त रहेगा तो वो देश के निर्माण में अपना युगदान जरूर देगा जन्यवादान नहीं नहीं यहाँ पर सिर्फ यह जो डूनामेंट चलेगा यह जिला स्तर तक ही चलेगा इसमें राज्य स्तर पर नहीं वेज़ेगा